नमस्कार दोस्तों, आज का क्यू एंड ए काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है because F I I, D I I और रिटेल के रेगुलर इनफ्लो की वजह से मार्केट पे क्या इंपैक्ट आएगा, इसके ऊपर एक बहुत अच्छा क्वेश्चन आया है। राकेश जी का पहला कमेंट है, ये कह रहे हैं Abhishek ji F I D I के ऊपर एक वीडियो बनाए। बिल्कुल सर, ये कह रहे हैं कि इनका इंपैक्ट क्या होता है एक्सप्लेन करें, रेगुलर एस I P आने के बावजूद मार्केट क्यों गिरती है और इतना ज्यादा वॉलेटाइल क्यों हो जाता है, प्लीज एक्सप्लेन। सो मोटे मोटे तौर पर ये क्वेश्चन है इनका। तो अब मैं आपको कुछ इंटरेस्टिंग चीज बताता हूँ, क्योंकि काफी सारे लोग कहते हैं कि भाई रिटेल इन्वेस्टर की वजह से चीजें चलेंगी, तो क्या एक्चुअली में ऐसा होता है? देखो, जब मार्केट चल रही होती है तो वो बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करती है। पहली चीज की इकोनॉमी कैसी है हमारी, ग्लोबल इकोनॉमी कैसी है हमारी, क्या वॉर तो नहीं हो रही कहीं पे, क्या जो हमारी करेंसी है वो स्ट्रांग हो रही है या नहीं हो रही, जो हमारे इंपोर्ट एक्सपोर्ट है वो बैलेंस है या नहीं है, उसी के साथ साथ जो कंपनीज हैं वो कैसे रिजल्ट दिखा रही है, इन सारे फैक्टर्स के ऊपर जो हमारी stock market है वो डिपेंड करती है। क्यों डिपेंड करती है ये आप समझो, चाहे आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे हो इक्विटी वाले में तो भी वो डिपेंड stock market पे ही है, वो डिपेंड कंपनीज के ऊपर ही है, क्योंकि stock market के अंदर जो जहां पे आप बैठ ले रहे हो वो अपने आप में एक कंपनी है, राइट, और वो एक इंडियन कंपनी है। तो ये सारे फैक्टर इम्पैक्ट करते हैं stock market को। Let suppose क्या होता है, जो इंडियन करेंसी है वो गिरना शुरू हो जाती है यू एस के अगेंस्ट, तो उस केस के अंदर चाहे आप कितनी भी एस I P कर लो, भर भर के पैसा डाल लो, तो भी जो हमारी मार्केट है वो गिरना शुरू कर देगी। क्यों? क्योंकि हमारी जो मार्केट है उसके अंदर आप कह सकते हैं एक नेगेटिव सेंटिमेंट आ जाएगा। आपको लग रहा है कि आप एस I P कर रहे हो, लेकिन आपने जो एस I P करी वो गया फंड मैनेजर के पास। फंड मैनेजर अभी पैसा नहीं लगाएगा, वो फंड मैनेजर होल्ड करेगा कि मार्केट को गिर जान दो, because currency हमारी डेप्रिशिएट हो रही है, वापस हम पैसा डालेंगे तो इससे क्या होगा, अच्छे स्टॉक सस्ते में मिलेंगे, because currency कुछ टाइम के बाद अप्रिशिएट कर लेगी डॉलर के अगेंस्ट, ठीक है। पहला सिनेरियो हो गया ये। दूसरा सिनेरियो क्या हो गया कि जैसे ही अगर कभी ऐसी सिचुएशन आती है तो जो फॉरेन इंस्टीट्यूशंस का पैसा है, देखो इंडियन मार्केट हो गई या अलग अलग इकोनॉमिक मार्केट हो गई, चाहे जापान की होगी चाहे किसी और की, हमेशा एफ आई आई का पैसा लगा होता है। एफ आई आई कौन होते हैं? जो फॉरेन इंस्टीट्यूशंस होते हैं। जैसे एक डेवलप्ड इकोनॉमी है, उसमें क्या होगा, उसके जो इन्वेस्टर हैं वो इंडिया में पैसा डालेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ग्रोथ अपॉर्चुनिटी यू एस से काफी ज्यादा है, राइट। तो उसका पैसा हमेशा लगा होगा, लेकिन उसको ये दिखेगा ना कि इंडियन जो इकोनॉमी है वो खराब हो रही है, वो गिर रही है, उसका जो I N R है वो डेप्रिशिएट हो रहा है डॉलर के अगेंस्ट बहुत ही ज्यादा। उस केस के अंदर क्या होगा, वो अपना पैसा खींचना शुरू करेगा। तो एक ने खींचना शुरू करा तो बाकी भी अवेयर हो जाएंगे, अरे भाई कुछ तो गड़बड़ हो रही है इस इकोनॉमी में, तो हम भी पैसा खींचते हैं। तो इसी वजह से मार्केट आप देखोगे नीचे की साइड गिरती जाती है। और उसी के साथ साथ क्या होगा, जो आपका फंड मैनेजर है वो भी पैसा नहीं लगा रहा। आप जरूर एस I P कर रहे हो, बट वो तो कैश में होल्ड कर रहा है, क्योंकि आपने फंड को पैसा दिया, फंड मैनेजर को पैसा दिया है, वो अपने इंटेलिजेंट you know expertise के हिसाब से ही पैसा लगाने वाला है। तो पहली चीज तो ये होगी कि अगर आप रेगुलर एस I P भी कर रहे हो तो इसका ये गारंटी नहीं है कि इंडियन मार्केट बढ़ेगी। अब मार्केट अगर बॉटम आउट है, आप लगातार एस I P कर रहे हो, फंड मैनेजर को भी समझ आ रहा है कि भाई जो हमारी मार्केट है वो बॉटम आउट हो चुकी है, वो भी लगातार खरीद रहा है, जिससे मोमेंटम आए, मार्केट ऊपर गई। लेकिन मार्केट ऊपर है, आप एस I P कर रहे हो, तो जरूरी नहीं है फंड मैनेजर आपके बिहाफ पे वो एस I P या स्टॉक्स को खरीदेगा ही, वो हो, हो सकता है अपनी कैश पोजीशन को स्ट्रॉन्ग करना शुरू करे कि भाई मार्केट गिरेगी तब जाएगा पैसा, ठीक है। तो ये दो चीज तो हो गई मोटे मोटे तौर पर दो चीजें, इसके अंदर बहुत सारे फैक्टर्स ऐड होते हैं, तो इसके ऊपर शायद किसी और डिटेल video में बात करेंगे। अब बात करते हैं एफ I I का। एफ I I के पैसे से बेसिकली क्या होता है, जब भी फॉरेन इंस्टीट्यूशंस का पैसा आता है, let suppose U S का एक बहुत बड़ा इन्वेस्टर है, गोल्डमैन सैक हो गया, ठीक है, या ब्लैक रॉक हो गया, वो अगर इंडियन मार्केट में आए और इंडियन टॉप कंपनीज के अंदर पैसा लगाना शुरू करे, देखो जो भी एफ I I होते हैं वो कभी स्मॉल कैप के साइड नहीं जाते अनटिल अनलेस उन्हें बहुत सारा you know उसके बारे में पता हो या उसके अंदर एक आधी परसेंट की आ, कह सकते हैं पोजीशन बिल्ड करनी, क्योंकि अगर वो इन्वेस्ट करना शुरू करेंगे तो जो स्मॉल कैप कंपनी है वो रॉकेट बन जाएंगी, क्योंकि वो इतना पैसा लेकर के आते हैं। आप ये समझो हमारा एक डॉलर आपको खरीदना हो तो एटी थ्री रुपीज आपको देने पड़ते हैं, तो वो सोचो वो तो लाखों डॉलर ला करके इन्वेस्ट कर सकते हैं ना, मिलियन डॉलर इन्वेस्ट करते हैं। तो स्मॉल कैप कंपनी को खरीदेंगे तो भाई वो सौ रुपए से खरीदना शुरू करेंगे, इतनी सप्लाई नहीं होगी, वो दो सौ, चार सौ, पांच सौ रुपए में पहुंच जाएगा, तो उसका बाइंग प्राइस ऊपर हो जाएगा। तो इसीलिए जो एफ I I होते हैं वो मिड कैप या you know large cap company को खरीदते हैं, सबसे पहली चीज। तो एफ I I अभी इन्वेस्टिंग नहीं कर रहे हैं, इंटरेस्ट रेट के बाद इन्वेस्टिंग करेंगे तो उससे क्या होगा, लार्ज और मिड कैप में मेजर फ्लो आएगा, ठीक है। तो लार्ज और मिड कैप में रहने में बेनिफिट है। सेकंड चीज, जब एफ I I का पैसा मार्केट में इन्वेस्ट होता है तो उससे क्या होता है, एक ट्रस्ट बिल्ड होता है दूसरी इकोनॉमिक का भी कि भाई एफ I I पैसा डाला तो उसने अपनी प्रॉपर रिसर्च करी होगी। Because आप ये मानो ब्लैक रॉक कहीं पैसा डाल रहा है ना, तो भाई वो कंपनी हाईलाइट हो जाती है, न्यूज़पेपर में हेडलाइन आती है कि ब्लैक रॉक जैसी बड़ी कंपनी ने पैसा डाला। अब black rock multi millionaire company है, ठीक है, उसके पास बिलियन ऑफ बिलियन पैसा है। वो क्या करेगी, अगर वो एक परसेंट भी डाल दिया, एक परसेंट बहुत बड़ा पैसा हो गया, राइट। तो अगर उसने पॉइंट वन परसेंट भी पैसा डाल दिया किसी एक छोटी सी कंपनी में, तो सोचो कितनी बड़ी न्यूज होगी, ठीक है। लेकिन उनके लिए पोर्टफोलियो का एक छोटा सा हिस्सा है। तो ये समझो जब कोई बाहर की इतनी बड़ी कंपनी इंडिया इंडियन मार्केट में या इंडियन कंपनी में इन्वेस्ट करती है तो बहुत अच्छी सेंटिमेंट क्रिएट होता है, तो और लोग आते हैं इन्वेस्ट करने के लिए, भाई इस मार्केट में दम है क्योंकि इन्होंने रिसर्च करी है। वहीं पर अगर ब्लैक रॉक सेलिंग करना शुरू कर दे तो भाई लोग बोलेंगे अरे भाई ब्लैक रॉक को कुछ ऐसा पता है कि सेल कर रहा है, इसलिए और भी जो एफ I I हैं वो बेचना शुरू कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि एफ एन आई भी एच एन आई भी होते हैं, तो वो चीजें भी होती है, ठीक है। तो ये चीज होती है। उसी के साथ साथ थर्ड मेजर पॉइंट आता है लिक्विडिटी। जब एफ I I का पैसा आता है मार्केट में तो लिक्विडिटी बढ़ती है। लिक्विडिटी क्यों बढ़ती है? Because हमारे पास जब इन्वेस्ट होता है तो एफ I I को इन्वेस्ट करना तो वो क्या करेगा, वो I N R खरीदेगा, मतलब I N R की डिमांड काफी ज्यादा हो जाएगी। और जब I N R F I F I I के पास चला गया, उसने पैसा डाला, तो मार्केट में लिक्विडिटी, लोगों के पास पैसा आना शुरू हो गया, मार्केट में पैसा आना शुरू हो गया, तो लिक्विडिटी हाई होती है तो भाई मार्केट बनती है रॉकेट। इसी के साथ साथ क्या होता है, जब एफ I I का पैसा इंडियन मार्केट में आता है तो वो I N R खरीदते हैं, तो जो रिजर्व होता है हमारा वर्ल्ड बैंक के पास, तो उसके पास क्या होगा, वो I N R खरीदेगा, फिर I M R.
I N R की डिमांड ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि भाई अगर आप चाइना को बोलो कि भाई तू I N R में सामान खरीद ले, वो मना कर देगा, वो बोलेगा नहीं ना ना, ग्लोबल करेंसी हमारी जो है वो डॉलर है। तो डॉलर हमारा जो डॉलर रिजर्व होता है वो धीरे धीरे करके बढ़ना शुरू होता है, तो एक स्टेबिलिटी भी आती है इकोनॉमी के अंदर। क्योंकि अगर कोई बहुत बड़ा इन्वेस्टर आया है, वो दस बारह पंद्रह परसेंट के लिए नहीं आता मार्केट में, वो आता है सौ डेढ़ सौ दो सौ परसेंट के लिए आता है। इसलिए अगर आप देखोगे हमारे बैंक्स जो हैं, इंडियन बैंक्स जो हैं, उनके अंदर बहुत बड़ी बड़ी पोजीशंस आपको एफ I I के दिखती है, राइट। तो जब एफ I I market में आता है तो वो स्टेबिलिटी लेके आता है अपने साथ, लिक्विडिटी लेकर के आता है, पॉजिटिव सेंटिमेंट लेकर के आता है। इसी वजह से मार्केट फलती फूलती और बहुत पैसा करती है। वहीं पे अगर आप इंडियन इन्वेस्टर हो तो पैसा डालोगे भी तो आप I N R ही कमा रहे हो, I N R ही आप डाल रहे हो, तो I N R को अगर आप डॉलर के गिरने के वजह से जो इम्पैक्ट होगा वो आप नहीं कवर कर पाओगे, राइट। तो इस वजह से कई बार एफ I I अगर थोड़ा सा पैसा भी डालते हैं तो मार्केट बहुत अच्छे तरीके से बढ़ती है, और वहीं पे कई बार रिटेल इन्वेस्टर लगातार पैसा इन्वेस्ट करता है तो भी मार्केट रुक जाती है, क्योंकि उसके अंदर बहुत अलग अलग फैक्टर होता है। I hope आपको ये बेसिक और ब्रीफ समझ आ गया होगा। इन डेप्थ चाहिए कि क्या इंपैक्ट होता है, इस पर बहुत बड़ी वीडियो बन सकती है, मैं शायद एक एक घंटे भी बात कर सकता हूँ अगर इन डेप्थ के अंदर जाया जाए तो। बट अगर चाहिए तो मैं डिटेल वीडियो बना दूंगा जिसके अंदर मैं at least major points cover कर लूंगा। अभी चार पांच सात पॉइंट्स आपको एटलीस्ट आइडिया पता चल गया होगा कि एफ I I का क्या इंपैक्ट होता है। आप रेगुलर एस I P करोगे तो भी मार्केट क्यों गिरती है। जी का कमेंट आ रहा है, ये कह रहे हैं हेलो अभिषेक भाई, हेलो सर। ये कह रहे हैं कि मैं दो फंड में इन्वेस्ट करता हूँ, quant value fund, quant infrastructure fund के अंदर। ये कह रहे हैं लास्ट वीडियो के अंदर आपने बताया था कि सेक्टर के अंदर अच्छा ऑप्शन दिख रहा है बैंक्स के अंदर, तो कितने टाइम होराइजन के लिए करना चाहिए और कहाँ पर करना चाहिए, कौन से म्यूचुअल फंड में करना चाहिए। सर देखिए, अगर आपको एक स्विंग लेना है तो I would say कि देखो आठ दस परसेंट का तो ऑलरेडी गेन यहाँ पे सीधा सीधा दिख रहा है इस समय पे, और रिसेंटली हमें ब्रेकआउट भी दिया है यहाँ पे। तो मेरे हिसाब से क्या हो सकता है, एक दो दिन का टाइम दो यहाँ पे मार्केट को कि भाई मार्केट कंसोलिडेट हो थोड़ा सा, कि भाई ऑल टाइम हाई पे अगर ये रुकती है मार्केट तो यहाँ से हम दोबारा से बाइंग शुरू कर सकते हैं, ताकि वापस से अप ट्रेंड दिखे। यहाँ से at least twenty percent, minimum twenty percent मुझे लगता है ये जो बैंकिंग सेक्टर है यहाँ ये यहाँ से ऊपर जा सकता है। बट जितना सस्ता खरीदेंगे उतने ज़्यादा रिटर्न बनेंगे। तो मेरे हिसाब से अगर आपको यहाँ पे इन्वेस्ट करना ही है तो यहाँ पे let suppose आप, अगर आपको एक लाख रुपए इन्वेस्ट करना है, हाइपोथेटिकल एग्जांपल मैं दे रहा हूँ आपको, तो सिर्फ और सिर्फ पच्चीस हज़ार डालने का टाइम है ताकि स्किन इन the game हो जाए हमारा। और उसके बाद क्या होगा, मार्केट अगर नीचे चली जाए तो बहुत अच्छा बात है ताकि हम डाउन साइड एवरेज कर पाए, और उसके बाद मार्केट रिकवर कर जाएगी। और ये एक ऐसा फंड होने वाला है, ऐसा सेक्टर होने वाला है I would say, जहाँ पे ऑलमोस्ट आपको श्योरिटी सी दिख रही है कि यहाँ पे पैसा बनेगा, कि यहाँ पे हंड्रेड परसेंट गारंटी होती है। गारंटी तो कहीं नहीं होती stock market में, आपको पता ही है, लेकिन जो इकोनॉमिक हमें बता रही है, इकोनॉमिक्स हमें बता रही है, उसके बेसिस पे काफी ज्यादा अच्छा दिखता है। अ, अगर आपको सिंपल स्विंग खेलना है तो बैंक निफ्टी से अच्छा तो कुछ हो ही नहीं सकता, ये एक इंडेक्स है, इससे अच्छा तो कोई दूसरा ऑप्शन है ही नहीं अगर आपको सिर्फ एक स्विंग लेना है। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए लेना है तो मेरे ख्याल से सुंदरम का आता है एक, और निपॉन इंडिया का आता है, क्वांट का आता है। ये कुछ ऐसे फंड्स हैं जिसके अंदर आप खेल सकते हो लॉन्ग टर्म भी। एटलीस्ट दो ढाई साल का टाइम लेकर के चलना, आप यहाँ पे इन्वेस्ट करते हो तो उससे कम के टाइम में रिस्क होगा। यहाँ पे मेजर जो पंप दिखेगा आपको वो दिखेगा इंटरेस्ट रेट के कट के आसपास। जैसे इंटरेस्ट रेट कट होगा बैंक्स के मार्जिन बढ़ेंगे, बैंक्स के मार्जिन बनेंगे तो भाई यहाँ पे आप कह सकते हो एकदम से ग्रोथ आनी शुरू होगी। तो पहली इंस्टॉलमेंट डेफिनेटली अगर आप करना चाहो तो कर सकते हो, लेकिन उसके बाद एटलीस्ट सेवेंटी फाइव परसेंट पैसा होल्ड करना, मार्केट कंडीशन के हिसाब से स्लोली स्टेडली डालेंगे, क्योंकि रिसेंटली ब्रेकआउट मिला है यहाँ पे, आप ब्रेक इवन कह सकते हैं, ब्रेकआउट नहीं आया है, बहुत स्ट्रॉन्ग ब्रेकआउट नहीं है बैंक निफ्टी में, बट मोस्ट प्रोबेबली आपको बहुत जल्दी देखने को मिलने वाला है। अगर एक आधे दिन ये सस्टेन करता है और या फिर यहाँ से दो तीन परसेंट ऊपर जाता है तो फिर एक अच्छा ऑप्शन बनेगा अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो। सर राजेश जी का कमेंट आ रहा है, कह रहे हैं अभिषेक जी स्मॉल कैप के अंदर फंड इतना भर भर के आ रहा है और फंड मैनेजर कंपनी के अंदर इन्वेस्ट भी कर रहा है, फिर मार्केट एकदम से कैसे गिरेगा? एक बेसिक एग्जांपल देखो सर, जब मार्केट बड़े स्टॉक्स के अंदर गिरेगी तो स्मॉल कैप पे भी इम्पैक्ट आएगा। ऐसा नहीं हो सकता कि बड़े you know बड़े स्टॉक्स गिरेंगे और स्मॉल कैप पे इम्पैक्ट नहीं आएगा। क्यों? ऐसा ऐसा हो ही नहीं सकता, फिजिबल ही नहीं है। ऐसा फिजिबल इस वजह से नहीं है क्योंकि बड़ी मार्केट कैप की जो कंपनियां होती है वो स्टेबल होती हैं। अगर वहां से सेलिंग आएगी तो भाई उसका इम्पैक्ट स्मॉल कैप पे आता हुआ दिखेगा। अगर मार्केट अगर लार्ज कैप गिरता है दस परसेंट तो स्मॉल कैप के चांसेस है वो पंद्रह परसेंट गिरेंगे, क्योंकि वॉलेटाइल ज्यादा होते हैं। मैंने फर्स्ट सेक्शन के ही अंदर बताया कि भाई आप कितना भी भर के पैसा डाल दो, ये बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है। आपको क्या लगता है कि कितना पैसा चाहिए होता है मार्केट को अंदर, मार्केट को रन करने के लिए, या सारा पैसा रिटेल इन्वेस्टर ही लगा सकते हैं क्या? ऐसा नहीं होता ना। हाँ, रिटेल इन्वेस्टर ने सस्ते प्राइस पे खरीदा, सेलर्स नहीं थे, यहाँ तक भाग करके आ गया, लेकिन क्या रिटेल इन्वेस्टर इसको रॉकेट बना देगा? अगर ऐसा हो पाता सर तो आप ये समझो कि आज जो मार्केट पाँच पाँच छः छः परसेंट करेक्ट होती है वो नहीं होती, ये मार्केट सीधे छत फाड़ के ऊपर चली जाएगी। तो ये चीज़ फिजिबल नहीं है, चाहे आप पूरा पूरा पैसा डाल दो। अगर इतना पॉसिबल होना तो अंबानी जी का स्टॉक नहीं गिरता, उनका स्टॉक भी नहीं गिरता, वो तो दे दना दना एस I P करते रहते, उन्हें पता होता बिजनेस करने का क्या फायदा। तो बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, सिर्फ एस I P से काम नहीं चलता, ये you know global level से भी चीजें इंपैक्ट होती हैं। आप एस I P करोगे, आप सस्टेन कर सकते हो उस चीज को। हो सकता है जो इफेक्ट पहले आता था कि भाई एफ I I ने बेचा तो मार्केट गिर गई, क्योंकि वो बड़े इन्वेस्टर होते थे। हाँ, आप उसका इम्पैक्ट आप कम कर सकते हो अपनी एस I P के साथ, डेफिनेटली ये मैं मानता हूँ, लेकिन आप उसको पूरी तरीके से अवॉइड कर दोगे ये पॉसिबल नहीं है सर मार्केट के अंदर। मार्केट में अगर मान लो कल जो हमारा डॉलर है वो N I R I N R के against I N R eighty five का हो गया, एटी सिक्स का हो गया, मार्केट एकदम से गिर जाएगी। क्यों गिर जाएगी भाई? मार्केट की वैल्यू अपने आप में कम हो गई ना। तो ये सारे फैक्टर्स हैं यहाँ पे, ये सारे फैक्टर प्ले आउट करते हैं। सिर्फ एस I P को भी आप करोगे तो I N R ही है, राइट, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कम हो गया हमारे तो भी मार्केट गिर जाएगी। आप बोलोगे मैं एस I P कर रहा हूँ, तो सिर्फ एस I P से काम नहीं होता, तो बहुत सारे फैक्टर्स यहाँ पे प्ले आउट करते हैं सर। रमजान जी का कमेंट आ रहा है, बहुत अच्छा कमेंट है, बहुत प्यारा कमेंट है, ये लिखने के लिए बहुत गट्स चाहिए। I would recommend इस कमेंट को आप ध्यान से सुनना।
ये कह रहे हैं यस मैं फोमो के अंदर हूँ। क्यों? क्योंकि जब H D F C defence fund आया था काफ़ी कम पैसा मैंने उसके अंदर डाला था, उसके बाद नब्बे परसेंट का रिटर्न दे चुका है लास्ट दस महीने के अंदर, ऑलमोस्ट एक साल में डबल हो जाएगा। मैं विश करता हूँ कि मैं अपनी मिस्टेक को करेक्ट कर पाऊँ और जो एन एफ ओ आ रहा है हमारा H D F C manufacturing fund का, इसके अंदर मैं मिस आउट ना करूं। तो इसीलिए अगर मेरे को यहाँ पे ज़्यादा पैसे डालने, ये वर्ड नहीं है बट मैं कॉन्टेक्ट समझ पा रहा हूँ कहीं ना कहीं होगा, और किसी भी केस में दो साल के लिए ये गिर जाता, दो साल तक नहीं करता तो मैं स्विच कर लूंगा। ये एक आइडल केस है जब हम फोमो की बात करते हैं। सबसे पहले चीज़ तो I definitely appreciate you sir, hats off. ये चीज़ आकर के पब्लिकली बोलना बहुत मुश्किल है, ये गट्स होना बहुत मुश्किल है, क्योंकि हम अपनी जो गलतियां होती हैं, क्योंकि हर इंसान करता है, आप भी करते हो, मैं भी करता हूँ, वॉरेन बफे ने भी करी है, वो तो सबसे बड़े इन्वेस्टर्स है ना लॉन्ग टर्म के केस में, उन्होंने भी गलतियां करी है। तो ये चीज़ एक्सेप्ट करना बहुत अच्छी बात है। बस मैं यही चीज़ बोलूँगा, मैन्युफैक्चरिंग अच्छा सेक्टर है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन मैं सिर्फ ये बोलूँगा कि H D F C defence ने इतने रिटर्न बनाए हैं, ज़रूरी नहीं है H D F C manufacturing भी इतने रिटर्न बनाए, ये चीज़ आप याद रखना। दूसरी चीज़, आज से आठ महीने पहले की जो सिचुएशन थी वो आज की सिचुएशन से बहुत अलग है। आज से आठ महीने की आठ महीने पहले की जो सिचुएशन थी उस समय पे हम खुद कहते थे, आप मेरे आठ महीने पुरानी वीडियोस उठा करके देखो, स्मॉल कैप में पैसा बनेगा, बना। क्यों बना? मेरे कहने से बना नहीं, क्योंकि सिचुएशन वो थी, लिक्विडिटी वो उस लेवल की थी। उसी के साथ साथ आठ महीने से तक आप पहले जो मार्केट थी अंडर वैल्यूड थी, तब से एक सौ चालीस परसेंट के रिटर्न बहुत सारे mutual funds ने बना दिए हैं। तो ये आपको याद रखना पड़ेगा कि एन एफ ओ आ रहा है। एन एफ ओ का मतलब ये नहीं है कि वो आपके रिटर्न बनाएगा, एन एफ ओ का मतलब ये होता है फंड एक नया म्यूचुअल फंड ऑफर कर रहा है आपको। इसका मतलब ये होता है कि वो स्टॉक्स उसी बंच से निकालेगा, जरूरी नहीं है वो आपके लिए अलग स्टॉक लेगा। हो सकता है उस एन एफ ओ में कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जो सौ परसेंट चल चुके हो, ठीक है। तो ये गारंटी नहीं है कि H D F C defence चला है तो मैन्युफैक्चरिंग भी चलेगा ही चलेगा। डेफिनेटली ये सेगमेंट बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग दिख रहा है इस समय पे, बहुत अच्छा दिख रहा है इस समय पे, प्ले आउट बहुत अच्छा कर रहा है इस समय पे। बट आप इस चीज़ को हमेशा माइंड में रखना कि अगर ये सेगमेंट गिरा किसी भी रीजन से मैन्युफैक्चरिंग वाला, तो फंड गिरेगा भी और बहुत ज़्यादा गिर सकता है। क्या पर्सनली मुझे ऐसा लगता है ये होगा? मुझे नहीं लगता ऐसा होगा। डेफिनेटली जब इलेक्शन खत्म हो जाएगा, मार्केट थोड़ी बहुत अगर क्रैश करती है, क्योंकि किसी को नहीं पता, हो सकता है ना ही करे, राइट, उस केस में ये फंड अच्छा कर सकता है। दो साल तक मुझे लगता है ये अच्छा कर सकता है, बट मैं ये नहीं बोलूँगा ये लॉन्ग टर्म बेट के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, एक आधे साल के लिए अच्छा हो सकता है। और कोई बात नहीं सर, मिस हो गई रैली, हो जाती है, हर किसी से होती है, ऐसा नहीं होता कि नहीं होती, हर इंसान मिस करता है। और stock market की यही खूबसूरती है कि अगर आपने एक चीज़ मिस करी तो आपके पास दूसरी अपॉर्चुनिटी आएगी, आपने दूसरी मिस करी तो तीसरी अपॉर्चुनिटी आएगी। तो डेफिनेटली आपने मिस करा। H D F C manufacturing अच्छा सेगमेंट है, अच्छा एन एफ ओ दिख रहा है एटलीस्ट अभी तक जितना मैंने उस पर रिसर्च करी है। बट ये एक्सपेक्टेशंस लगाना कि डबल हो जाएगा या नाइन्टी परसेंट के रिटर्न आएंगे, I would say ये आ, रियलिस्टिक नहीं है और अगर आप इसके थ्रू ना जाओ तो अच्छा रहेगा। देखो बन जाए तो इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता, बट अगर ना बने तो बुरा लगता है। तो I would say कि एक रीजनेबल रिटर्न्स की साइड अगर हम जाएंगे तो अच्छा रहेगा, because आठ महीने पहले की सिचुएशन अलग थी, आज की अलग है। I hope आप ये समझ पाओगे और ये गलती आप शायद ना करो कि आप बहुत ज़्यादा रिटर्न एक्सपेक्ट करके जाओ आने वाले टाइम के लिए। प्रिंस मनीष का कमेंट आ रहा है, कहना सर मेरे पास क्वांट का स्मॉल कैप है, आई सी आई सी आई ब्लू चिप है, H D F C mid cap है, तो सर क्या मेरा पोर्टफोलियो ठीक है? Total three K small cap, large cap, two cap और मिड कैप में सेवन की के एस I P है। परफेक्ट है सर, बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। क्यों दिक्कत नहीं है? क्योंकि आपका जो पोर्टफोलियो है वो आपने डाइवर्सिफाई किया हुआ है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ मॉडरेट रिस्क के साथ आप जा रहे हो। लेकिन जो तीसरी चीज़ है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप अपने ओवरऑल पोर्टफोलियो का ना डिस्ट्रीब्यूशन देखना कि स्मॉल कैप के अंदर कितना पैसा जा रहा है, मिड कैप में जा रहा है। अगर आप स्मॉल कैप में इन्वेस्ट कर रहे हो तो पूरा पैसा स्मॉल कैप में नहीं जाता, sixty seven percent minimum maximum minimum जाता है बेसिकली, क्योंकि क्राइटेरिया होता है। बाकी जो फंड मैनेजर होते हैं उसको डाइवर्सिफाई करते हैं। मिड कैप में भी सेम क्राइटेरिया होता है, राइट। तो आप अपने पैसे को देखना कि कौन सी कैटेगरी में सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा जा रहा है। अगर आपको उसके हिसाब से सही लगे तो आप इन्वेस्ट करना। फंड वाइज अच्छे हैं, स्मॉल कैप के अंदर रिस्क थोड़ा सा ज्यादा है। I hope ये चीज समझते होगे। एटलीस्ट इस पोर्टफोलियो के साथ आप जा रहे हो तो मिनिमम पांच साल का टाइम के साथ जाना, उससे पहले कि अगर आपको निकालने की जरूरत पड़े तो ये पोर्टफोलियो थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है, अदरवाइज फंड्स आपके अच्छे हैं सर। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना दोस्तों। Thank you so much for watching this video. Tata, bye bye, signing off.